फिल्मों में जो कहानियां हम देखते हैं वो किसी न किसी के जीवन पर आधारित होती है। इन फिल्मों की कहानियों पर हम में से किसी न किसी के जीवन की अमिट छाप जरूर होती है। आप लोगों ने भी जरूर ऐसा महसूस किया होगा जब किसी फिल्म की कहानी आपको अपने जीवन की कहानी जैसी लगी हो। jeetendra की फिल्में आप देखते भी हैं, पसंद भी करते हैं, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि दूसरों के जीवन की घटनाओं पर फिल्में बनाने वाले की भी कोई कहानी जरूर होगी? तो आज इस video में हम आपके लिए लाए हैं jeetendra और उनकी पत्नी शोभा जी की लव स्टोरी के बारे में रोचक जानकारी। इस video में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट आधारित जानकारी है, जिसका 100% सही होने का हम दावा नहीं करते हैं। jeetendra और शोभा जी ने अपने सुनहरे दाम्पत्य जीवन के 47 साल इसी वर्ष 31 अक्टूबर को पूर्ण किए। गौरतलब है कि हिंदी सिनेमा की बहुत ही कम जोड़ियां ऐसी है जिन्होंने इतने लंबे शादीशुदा जीवन को सफलतापूर्वक निभाया। लेकिन ये बात आप सभी जानते हैं कि jeetendra और shobha kapoor की शादी किन परिस्थितियों में हुई, परंतु यह बात बहुत कम लोग जानते हैं कि jeetendra और shobha kapoor की दोस्ती बहुत ही छोटी उम्र में हो गई थी। jeetendra shobha kapoor को उस वक्त से जानते थे जब शोभा जी की उम्र मात्र 14 साल थी। jeetendra की मुलाकात उनसे मैरिन ड्राइव पर हुई थी। पढ़ाई पूरी होने के बाद शोभा जी ने ब्रिटिश एयरवेज में एयर होस्टेस की नौकरी ज्वाइन कर ली। तब jeetendra फिल्मों में संघर्ष कर रहे थे, लेकिन 1967 में आई फिल्म फर्ज ने jeetendra को स्टार बना दिया। ब्रिटिश एयरवेज की नौकरी की वजह से अक्सर शोभा जी को विदेशों में रहना पड़ता था, इसीलिए दोनों की मुलाकातें कम हो पाती थी। उधर jeetendra की हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में पहचान बन गई थी।
मैं हूँ वो दीवाना जिसके सब दीवाने।
उस वक्त हेमा मालिनी ने भी bollywood में कदम रखा था और वो हिंदी सिनेमा की खूबसूरत अदाकाराओं में गिनी जाने लगी थी।
लहरा के आया है झोंका बहार का, मौसम है प्यार का।
jeetendra को 1969 में आई फिल्म वारिस में पहली बार हेमा मालिनी के साथ काम करने का मौका मिला।
कभी कभी
उसके बाद 1972 में भाई हो तो ऐसा, 1973 में गहरी चाल फिल्मों की शूटिंग के दौरान हेमा मालिनी और jeetendra की नजदीकियां बढ़ने लगी। कहानी में ट्विस्ट उस वक्त आया जब jeetendra के दोस्त संजीव कुमार भी हेमा मालिनी पर फिदा हो गए।
सपने में मिली।
और उन्होंने अपना पैगाम भिजवाने के लिए चुना भी अपने दोस्त jeetendra को। जब jeetendra अपने दोस्त संजीव कुमार का पैगाम लेकर हेमा जी के पास पहुंचे तो किस्सा ही उल्टा हो गया। जिस तरह फिल्मों में घटनाएं मोड़ लेती है, लव ट्रायंगल दिखाया जाता है, उसी तरह jeetendra हेमा संजीव का लव ट्रायंगल भी bollywood में चर्चा का विषय बन गया। और आगे की कहानी शायद आप सभी जानते हैं। jeetendra और हेमा ने शादी का फैसला कर लिया। दोनों के परिवार शादी के लिए तिरुपति भी पहुंच गए। तभी फिल्मी कहानियों की तरह शोभा जी की एंट्री हुई। शोभा जी को जैसे ही इसकी भनक लगी, वो अपने बचपन के प्यार को पाने के लिए धर्मेंद्र को साथ लेकर हेलीकॉप्टर से तिरुपति पहुंच गई। jeetendra hema malini की इस प्रेम कहानी में उस वक्त धर्मेंद्र की एंट्री विलेन के रूप में जरूर हुई, मगर बाद में वो हेमा मालिनी के हीरो बन गए। इस प्रेम कहानी में एक और ट्विस्ट आया। धर्मेंद्र शादीशुदा होते हुए भी हेमा जी से दूसरी शादी करना चाहते थे। उनका यह सपना 1980 में पूरा हुआ। बहरहाल तिरुपति में धर्मेंद्र और शोभा जी ने मिलकर इस शादी को रुकवा दिया और हेमा जी ने jeetendra के साथ शादी से इनकार कर दिया। 13 अप्रैल 1973 को वो दिन था जब jeetendra और शोभा जी की शादी तय कार्यक्रम के अनुसार होनी थी, परंतु jeetendra के पिता की तबीयत खराब हो जाने की वजह से यह शादी एक बार फिर टल गई। अब शोभा जी को दाल में फिर कुछ काला नजर आने लगा और उन्होंने jeetendra पर शादी का दबाव बनाना शुरू किया, परंतु उस वक्त jeetendra की फिल्में कुछ खास अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रही थी। इसलिए jeetendra ने शोभा जी को कहा कि फिल्म विदाई से मुझे कुछ उम्मीद है, यदि यह फिल्म सफल हो जाती है तो मैं तुमसे तुरंत शादी कर लूंगा। कहते हैं जोड़ियां स्वर्ग में बनती है। jeetendra के जीवन में अपनी बचपन की दोस्त को दुल्हन बनकर आना था और हुआ भी यही। 1971 में आई jeetendra आशा पारेख की फिल्म कारवां के बाद jeetendra लीना चंदावरकर की फिल्म विदाई 1974 में जबरदस्त हिट हुई और jeetendra ने शोभा जी से किया वादा निभाया। विदाई रिलीज हुई थी 9 अक्टूबर 1974 को और jeetendra और shobha kapoor शादी के बंधन में बंधे थे 31 अक्टूबर 1974 को। इस शादी के लिए एक सादा समारोह आयोजित किया गया जिसमें शामिल हुए थे लेखक और गीतकार गुलजार। jeetendra के प्रमुख दोस्तों में उस वक्त राजेश खन्ना और संजीव कुमार इस शादी में शामिल हुए थे। हेमा मालिनी और jeetendra भले ही शादी नहीं कर पाए, परंतु बाद में दोनों ने किनारा, खुशबू, जस्टिस चौधरी, मेरी आवाज सुनो जैसी फिल्मों में साथ-साथ काम किया। इसके अलावा धर्मेंद्र के साथ भी jeetendra ने the burning train, Dharmveer, Samrat जैसी फिल्मों में काम किया जो एक कलाकार के रूप में इन सभी की उदारता का अच्छा उदाहरण है। jeetendra और शोभा जी ने एकता कपूर और तुषार कपूर जैसे प्रतिभाशाली संतानों को जन्म दिया। एकता कपूर को टीवी के मशहूर सीरियल क्योंकि सास भी कभी बहू थी, कहानी घर घर की, पवित्र रिश्ता जैसे सीरियल्स के लिए जाना जाता है। तुषार कपूर को गोलमाल सीरीज की फिल्में तथा क्या कूल है हम, मस्त जादे, कुछ तो है जैसी फिल्मों के लिए जाना जाता है। वहीं शोभा कपूर को कुछ तो है, शादी के side effect, once upon a time in Mumbai, half girlfriend जैसी फिल्मों की निर्माता तथा बालाजी टेलीफिल्म्स की मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में जाना जाता है। jeetendra, jeetendra की पत्नी, jeetendra की बेटी, jeetendra के बेटे ने जहां हिंदी सिनेमा और टेलीविजन के माध्यम से दर्शकों का मनोरंजन किया है, वहीं jeetendra और shobha kapoor ने बेदाग सफल वैवाहिक जीवन बिताकर bollywood में आदर्श प्रस्तुत किया है। jeetendra और shobha kapoor के बारे में हमारी ये प्रस्तुति यदि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।